अगर तनुज भाई अब की बार चुनाव नहीं जीते तो फिर मुश्किल है, ऐसा क्या कुछ कहना चाहेंगे?
2014 से ये ये है कि हर सीट पे चुनाव मोदी जी लड़ते हैं, ही जाएगा।
तनुज पुनिया कितनी वोटों से चुनाव जीत रहे हैं?
कम से कम जो है पचास हज़ार से एक लाख तक वोट का मार्जिन रहेगा जीत में।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ में श्रवण चौहान और आप देखना शुरू कर चुके हैं टीवी 24 न्यूज। इस वक्त हमारे साथ में इंडिया गठबंधन प्रत्याशी तनुज पुनिया हैं, जो बाराबंकी से प्रत्याशी बनाए गए हैं। हम उनसे खास बातचीत करने वाले हैं और जानते हैं कि जो तनुज पुनिया है वो जनता के बीच में जा रहे हैं, उन्हें जनता का कैसा रुख देखने को मिल रहा है। जनता अब की बार जो है मन बना लिया है क्या आपको सत, सत्ता में लाने का और सांसद की कुर्सी पे बैठाने का?
बिल्कुल बिल्कुल, जनता अब ये समझ रही है कि जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी ने आम आदमी को बिल्कुल इग्नोर कर दिया है और बड़े बड़े जितने उनके पूंजीपति लोग हैं, पूरी भारत की संपत्ति उनके नाम करने का काम किया है। महंगाई बहुत आसमान छू रही है, बेरोजगारी आज चरम पे है और युवा और किसान सबसे ज़्यादा आज नाराज़ है इस सरकार से। केवल और केवल पाँच किलो राशन और दो हज़ार रुपये के तीन किस्त में जनता को अपनी तरफ मोड़ने का प्रयास है। बाकी ना इनके घोषणा पत्र में कुछ नया है, ना इन्होंने कोई नए वादे किए हैं और ना ही कुछ लग रहा है कि आम समाज, आम जनता के लिए, पूरे समाज के लिए कुछ करने जा रही है। इसीलिए जनता ने अब मन बनाया है कि इस बार जो है इंडिया गठबंधन के साथ रहेंगे और सरकार को बदला जाएगा।
अच्छा, आप राजरानी रावत यानी जो भाजपा के प्रत्याशी हैं उनको किस जगह पे देखते हैं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का आज से नहीं, बहुत पहले से 2014 से ये ये है कि हर सीट पे चुनाव मोदी जी लड़ते हैं। प्रत्याशी का कोई मतलब नहीं होता है भारतीय जनता पार्टी में। और इस बार भी यही है कि मोदी जी चुनाव लड़ रहे हैं, मोदी सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं है या भारत की सरकार नहीं है बनानी है, इनको मोदी सरकार बनानी होती है। तो बार बार पुराने सांसदों की जब विफल हो जाते हैं, कोई काम नहीं करते हैं क्षेत्र में, तो फिर उनका नाम बदल करके नया चेहरा दे देते हैं। तो ये तीसरा चेहरा है जो इन्होंने पिछले ये तीसरे चुनाव में ये दे रहे हैं।
अच्छा, एक चीज़ तनुज भाई बताइए कि जो जनता है, हम जब ग्राउंड रिपोर्ट करते हैं तो उसमें एक बात साफ तौर पे निकल के आती है कि अगर तनुज भाई अब की बार चुनाव नहीं जीते तो फिर मुश्किल है, ऐसा क्या कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं, ऐसा नहीं है, जीते नहीं का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि जीत रहे हैं इस सीट पे।
<laughs> अच्छा अच्छा।
हाँ, क्योंकि माहौल जनता ने बना दिया है, सब लोग पूरी मन बना के जो बैठे हुए हैं, तो उनका मन बदलना इतना मुश्किल, बहुत एकदम नामुमकिन काम होता है किसी का अगर जो फैसला करके बैठा है। तो आज जन, जब जनता ने मन बना लिया है तो कोई चांस ही नहीं है कि इस बार चुनाव हारा जाए, इस बार चुनाव जीता ही जाएगा।
तनुज पुनिया कितनी वोटों से चुनाव जीत रहे हैं?
कितने वोटों से तो मैं नहीं कहूँ, बता पाऊंगा, लेकिन कम से कम जो है पचास हज़ार से एक लाख तक वोट का मार्जिन रहेगा जीत में।
अनुमानित बता दीजिए।
जी बिल्कुल जा रहे हैं। आज भी हमारे साथ हैदरगढ़ क्योंकि क्षेत्र में है तो राम मगन रावत जी हैं, उनके साथी सब लोग आए हैं और समाजवादी पार्टी का पूरा सहयोग है। हमारे पास आम आदमी पार्टी का पूरा सहयोग है, एनसीपी का, शिवसेना का, सब जितने सहयोगी दल हैं सबका पूरा सपोर्ट मिल रहा है। लोग अपनी अपनी तरफ से भी लगे हैं और आज क्योंकि यहाँ पे छोटी छोटी नुक्कड़ सभाओं का कार्यक्रम था तो राम मगन रावत जी भी पूर्व विधायक जो यहाँ पे हैं साथ में चल रहे हैं। तो सहयोगी दलों का पूरा का पूरा समर्थन है, सब साथ में मिलजुल करके और कंधे से कंधा मिला करके संघर्ष कर रहे हैं।
चलिए तनुज भाई, हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी तनुज पुनिया जो बाराबंकी से सांसदी के चुनाव लड़ रहे हैं। और आपको बता दें कि तनुज पुनिया लगातार जो कैंपेनिंग है वो करते हुए नजर आ रहे हैं। अब ये देखना बड़ी बात है कि तनुज पुनिया बाराबंकी की जो सांसद की कुर्सी है उस पर बैठ पाते हैं या फिर नहीं। टीवी ट्वेंटी फोर के लिए मैं श्रवण चौहान, बाराबंकी।